Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ फ्रेंच ब्रेड की वीडियो शेयर कर रही हूँ। और जो मैंने ये फ्रेंच ब्रेड बनाई है ना, मैंने बिल्कुल Oily hair में बनाई है। होप गाइस आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ आज मैं जो फ्रेंच ब्रेड बना रही हूँ ना, ये मैंने राजवीर के बनाई है। राजवीर को मैंने हेयर वॉश करवाया है और हेयर वॉश करवाने के बाद ना मैंने उसके बालों पर ऑयलिंग की है, अच्छी तरह से ऑयलिंग की है। विंटर्स में मैं हफ्ते में एक बार ही उसे हेयर वॉश करवाती हूँ क्योंकि इतनी नीड नहीं होती है। गर्मियों में तो जैसे स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है, बट विंटर्स में तो वीक में एक बार ही मैं उसे हेयर वॉश करवाती हूँ। सबसे पहले मैंने उसके बालों पर ऑयलिंग की है अच्छी तरह से, क्योंकि ना बिना ऑयलिंग के बालों पर मुझे कोई भी हेयर स्टाइल करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट लगता है। बालों में टैंगल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ऑयलिंग करके बालों में बड़ी अच्छी शाइन आ जाती है, बड़ा अच्छा हेयर स्टाइल बन जाता है। तो सबसे पहले मैंने बालों में से सारे टैंगल्स को रिमूव किया है और आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने फ्रंट से बाल लिए हैं। अब लेयर छोटी छोटी सेक्शन बाय सेक्शन मुझे थोड़े थोड़े बाल लेने हैं और ब्रेड बनाते जाना है। आप चाहे तो सेंटर पार्टीशन करके भी ब्रेड बना सकते हैं, फ्रंट ब्रेड बना सकते हैं। ये वाली जो फ्रेंच ब्रेड ना, ये काफ़ी तरह से हम कर सकते हैं। सेंटर पार्टीशन करके, साइड पार्टीशन करके, फ्रंट साइड से काफ़ी तरह से ये वाली ब्रेड बना सकते हैं। बहुत ही ईजी है ये वाली ब्रेड को बनाना। तो देखिए गाइज, इस तरह से ना आपको छोटी छोटी बालों की लेयर लेनी है, सेक्शन बाय सेक्शन आपको ब्रेड बनाते जाना है। गर्ली हेयर स्टाइल है, अगर आप किसी गर्ल के करेंगे तो आप इसे किसी हेयर एसेसरी से डेकोरेट कर सकते हैं, पॉनीटेल बना सकते हैं इसे करने के बाद। बहुत ही सुंदर ये वाला हेयर स्टाइल लगता है और बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सिर्फ दो मिनट में आप इसे कर सकते हैं। इसे कैरी करना बहुत ही ईजी है। किसी भी हेयर एसेसरी से या आर्टिफिशियल फ्लावर से आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं, पार्टी हेयर स्टाइल इसे बना सकते हैं। अगर आप ऑयलिंग नहीं करना चाहते तो आप थोड़ा सा सीरम अपने बालों पर लगा लीजिए। सीरम लगाने से ना आपके बाल काफ़ी ज़्यादा शाइनी हो जाएंगे और जो हेयर स्टाइल है ना उसकी लुक बड़ी अच्छी आएगी। बाल आपके उड़े उड़े से नहीं लगेंगे। बट मैंने राजवीर के बालों पर ऑयलिंग की है, मस्टर्ड ऑयल मैंने उसके बालों पर लगाया है। तो देखिए बिल्कुल क्लोज से, बिल्कुल स्लो मैं ये वाला हेयर स्टाइल कर रही हूँ। आप बिल्कुल क्लोज से देख सकते हैं कि इस ब्रेड को बनाना कितना ज़्यादा इजी है। आप चाहे तो ये ब्रेड बनाकर बाद में पॉनीटेल कर लीजिए, बाकी के जो बाल हैं उसे ओपन रहने दीजिए या फिर फुल ब्रेड आप बना सकते हैं। अगर आप सेंटर पार्टीशन करके भी दोनों साइड पर ये वाली ब्रेड बनाएंगे ना तो भी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आएगी।
तो देखिए गाइज़ इस तरह से आपको ये वाली ब्रेड बनानी है। गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आप सब वीडियो देखते हैं बट वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। काफ़ी मेहनत से हम वीडियो बनाते हैं तो जब उस पर लाइक अच्छे नहीं आते हैं, अच्छे व्यूज़ नहीं आते हैं तो काफ़ी ज़्यादा मतलब ना हमें अच्छा नहीं लगता है कि इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाई है और वो किसी ने देखी नहीं है, किसी ने लाइक नहीं किया है। प्लीज़ गाइज़ वीडियो को ज़रूर देखें, वीडियो को एंड तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो देखिए गाइज़ इस तरह से आप ये वाली ब्रेड बना सकते हैं। बहुत इजी है ये वाली ब्रेड को बनाना। गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। हो सके तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी करें। तो देखिए गाइज़ इस तरह से मैंने ये वाली फ्रेंच ब्रेड बनाई है। उसके बाद मैंने सिंपल ब्रेड बनाकर लास्ट में एक रबड़ बैंड डाल दिया है। आप चाहे तो पॉनीटेल भी कर सकते हैं। इसकी लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। कोई भी हेयर बैंड आप लगा लीजिए, टिक टैक का यूज़ कीजिए, आर्टिफिशियल फ्लावर का आप यूज़ कर सकते हैं। अपने हेयर स्टाइल को और भी ज़्यादा सुंदर बना सकते हैं। गाइस आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। राजवीर के बाल काफ़ी ज़्यादा थिन है, जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं। जशन के बालों में ये वाली ब्रेड तो बिल्कुल भी नहीं बनाई जा सकती क्योंकि उसके बाल बहुत ही ज़्यादा हैवी हैं। तो मैंने राजवीर के ये वाली ब्रेड बनाई है। लास्ट में आप इसकी पूरी लुक देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें।